हेलो नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी को Basic Siksha के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। स्वागत है आप सभी को इस वीडियो में जहां हम बात करने वाले हैं ICAR Counselling के बारे में। जैसे CUET ने अपनी रिजल्ट जब से रिलीज कर दी है तब से जो हमारे ICAR के जितने भी एस्पिरेंट्स हैं सभी लोग जो है ICAR रैंक कार्ड का इंतजार कर रहे हैं और ICAR भी जो है काफी लेट ऑलरेडी कर दी है। उम्मीद है कि संभवतः विद इन कुछ दिनों के अंदर जो है, दो चार दिनों के अंदर जो है ICAR अपनी रैंक कार्ड जो है रिलीज कर दे। लेकिन उस रैंक कार्ड को रिलीज करने से पहले आपको समझना होगा कि ICAR Counselling के दौरान जो है किन-किन चीजों पर मुख्य रूप से स्टूडेंट्स को ध्यान देना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं आपके साथ कि ICAR Counselling की क्या इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं स्टूडेंट्स के लिए, उसके बारे में। उससे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि ICAR की रैंक कार्ड या ICAR से रिलेटेड इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए आपको जो है Basic Siksha को फॉलो कर लेना है और साथ में अपने आप से आपको I C A R dot O R G dot in का जो आपका वेबसाइट है ICAR का ऑफिशियल वेबसाइट, उसको चेक करते रहना है टाइम एंड अगेन, ठीक है। किसी भी समय आपका जो है रैंक कार्ड यहाँ पे आ सकता है, जैसे ही आएगा आपको Basic Siksha पे सूचित करेंगे हम लोग, लेकिन आप भी जो अपने एंड से इसको चेक करते रह सकते हैं। जैसे कि अभी फिलहाल अगर मैं चेक करूं तो यहाँ पर वही आपका जो 10 अगस्त का जो लेटेस्ट नोटिस था कि जल्दी आपका रैंक कार्ड रिलीज होने वाला, इसी से रिलेटेड बस एक अपडेट यहाँ पे पड़ा हुआ है। तो चलिए हम लोग बात करते हैं आज की वीडियो में कि इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस किन चीजों पर जो है आपके ICAR के जो एस्पिरेंट्स हैं, जो ICAR के काउंसलिंग के लिए वेट कर रहे हैं, उन्हें जो है किन चीजों पर मुख्य रूप से ध्यान देना चाहिए। बच्चों अगर हम बात करें ICAR की काउंसलिंग, तो ICAR की काउंसलिंग कैसे होती है कि ICAR अपना रैंक कार्ड रिलीज करता है, ठीक है, और उसी रैंक कार्ड के बेसिस पे जितने भी आपके ICAR के एफिलिएटेड यूनिवर्सिटीज हैं उन सारी यूनिवर्सिटीज में आपकी 15 से 20% सीट की जो है इस तरह से अलॉट किए जाते हैं। अब उस काउंसलिंग के दौरान आपको किस तरह से आपके मेरिट बनेंगे, तो वो बिल्कुल मेरिट बनेगा आपका जो भी डोमेन सब्जेक्ट्स आपने ट्वेल्थ में लिया है और उसको ऑप्ट करके CUET में आपने अपीयर किया है, उन्हीं डोमेन सब्जेक्ट्स के मार्क्स को ऐड करके आपके डोमेन के मार्क्स के बाद ही आपका जो है मेरिट बनेगा, उसी बेसिस पे आपकी जो है रैंक्स डिसाइड होंगे। तो चलिए सबसे पहले इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस फॉर कैंडिडेट्स क्या-क्या रहने वाली है ICAR Counselling के दौरान, उस पे एक-एक पॉइंट पे बातें करूंगा। ध्यान से इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, काफी हेल्पफुल होने वाला है। The candidates who secured zero or negative marks in CUET 2023 are not eligible to participate in the counselling, यानी कि जिन बच्चों का जीरो या नेगेटिव मार्क्स रहेगा आपके डोमेन सब्जेक्ट्स को जोड़कर, तो वो तो स्वतः ही जो है आपके इस काउंसलिंग प्रक्रिया से बाहर हो जाएंगे। और दूसरा इंपॉर्टेंट नोटिस और इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस क्या है कि there will be 4 rounds of counselling. कितने राउंड काउंसलिंग के होंगे? 4 राउंड काउंसलिंग के होंगे। And the mop up round, mop up round जो है बच्चों लास्ट में कराई जाती है। जितने भी आपके वैकेंट सीटें रहती है अलग-अलग यूनिवर्सिटीज में, उसकी वैकेंट सीट की लिस्ट रिलीज होती है और उसी बेसिस पे आपके जो है मॉप अप राउंड कराए जाते हैं, ठीक है। मॉप अप राउंड पे अलग से आपको डिटेल वीडियो भी हम लोग प्रोवाइड करेंगे। Mop up round if needed. Upgradation will be permitted in the first, second and third rounds only. तीन राउंड में ही आपका जो है अपग्रेड, जैसे कुछ बच्चे ने बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर चूज किया, हॉर्टिकल्चर चूज किया, उनको फर्स्ट राउंड में हॉर्टिकल्चर अलॉट हो गई, लेकिन वो चाहते अपना अपग्रेडेशन के लिए, तो उनको सेकेंड और थर्ड राउंड तक ही अपग्रेडेशन के चांसेस मिलेंगे, ठीक है। हालांकि आपके जो काउंसलिंग है वो चार राउंड होगा नॉर्मल और एक मॉप अप राउंड होगी, लेकिन अपग्रेडेशन के लिए आपको थर्ड राउंड तक ही चांस मिलेगा। ICAR does not allot college to the candidates, it allots university to the candidates, whereas allotment of the constituent accredited college of the university may be at different location from the main campus. ये इसलिए है क्योंकि यूपी में भी आप देखोगे मेरठ कैंपस है, है ना, उसके बाद आपका जो है नरेंद्र देव एनडीयूटी, इन सब के क्या है कि कई सारे आपके सब कैंपसेस हैं जहां पर बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर पढ़ाई जाती है। तो यहां पर आईसीआर क्या करती है, आपको कंस्टिट्यूएंट कॉलेज अलॉट नहीं करती है, आईसीआर क्या करता है, आपको यूनिवर्सिटी अलॉट कर देती है, और वो यूनिवर्सिटी की डिसीजन होती है किस तरह से आपको कौन से लोकेशन का कॉलेज आपको अलॉट किया जाए, ठीक है। तो ये जो है आपका ICAR simply does not allot the college, it allots the university. ये यूनिवर्सिटी अलॉट कर देगी और उसी बेसिस पे आपका होना है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, shall be regulated by the university itself itself. But एक चीज यहाँ पे, the university will admit and place the candidates in the constituent college and programs only, including few non-accredited programs at RLB, CAU, Jhansi, RPCAU and IRI, ठीक है। इन सब में कुछ प्रोग्राम्स के लिए जो है वहीं पर कराए जाते हैं, ठीक। अब category wise merit list choice of the candidates could be one of the criteria for the allotment of constituent college in the in the agricultural universities. कहने का मतलब ये है कि जब आपके काफी सारे स्टूडेंट्स को मान लो कि मेरठ का कैंपस अलॉट कर दिया गया, अब उस केस में क्या होगा बच्चों, जो जितने लोगों को मेरठ का कैंपस अलॉट किया गया है उनके अंदर फिर रैंकिंग की जाएगी और उनके अंदर फिर रैंकिंग के हिसाब से उनको कंस्टिट्यूएंट अलग अलग कॉलेजेस में भेजा जाएगा। इस तरह से जो है कर सकती है एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी। ये क्राइटेरिया एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के लिए सुझाया गया है। अगला बात है, all the accredited universities have been instructed to follow the eligibility criteria prescribed by ICAR for admission as notified in the CUET 2023। CUET 2023 की जो पोर्टल थी उस नोटिफिकेशन पे अगर आप देखे होंगे तो वहां पे ये तय था, पूरी पूरी लाइन क्लियर मेंशन थी कि उन्हीं सब्जेक्ट को आपको चूज करना होगा जो सब्जेक्ट आपने ट्वेल्थ में पढ़ा है, ठीक है, और उसी के बेसिस पे आपकी काउंसलिंग होनी है, ठीक है। तो यही क्राइटेरिया जो है यहाँ पर ये भी फॉलो करेगी जब आईसीआर की आपकी काउंसलिंग होगी, इंफॉर्मेशन बुलेटिन के अकॉर्डिंग। <clears throat> For this purpose this year the admit card of the candidate contains information about the subject किसमें in the twelfth class and the subject combination attempted in the CUET 2023, दोनों सेम होने चाहिए। यानी कि यदि कोई बच्चा, ध्यान से सुनिएगा, यदि कोई बच्चा ट्वेल्थ में अगर पीसीबी बैकग्राउंड से है तो उसकी जो आईसीआर की रैंक कार्ड बनेगी वो आपका यही पीसीबी के ही मार्क्स को जोड़कर बनेगा। आईसीआर रैंक कार्ड जो होगा वो आपका पीसीबी से ही बनेगा, यानी कि तीन डोमेन सब्जेक्ट से। उसने भले ही एग्रीकल्चर ऑप्ट किया होगा लेकिन उसकी मेरिट एबीसी से नहीं बनेगी, ठीक है। लेकिन अगर एग्रीकल्चर बैकग्राउंड का बच्चा है तो उसकी एबीसी से ही मेरिट बनेगी, यानी कि जो ट्वेल्थ में आपने लिया है उसी से आपकी मेरिट बनना तय है। यहाँ पे combination in the CUET 2023 must have passed this subjects in the class 12 examination. ये बहुत ज्यादा बड़ी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में बदलाव हुआ है पिछले साल से, ठीक है। In case any particular board is not recognised और has been derecognised by some university, ICAR will not be held responsible for admitting those candidates candidates in the university not willing to take admission of that candidates. यानी कि अगर मान लीजिए कोई एक यूनिवर्सिटी है एक्स, उसने कुछ कुछ स्टेट बोर्ड्स को डी रिकॉग्नाइज कर दिया, उसको मान्यता नहीं दिया, तो उन स्टेट से पढ़े हुए बच्चे को उस पार्टिकुलर यूनिवर्सिटी में वो नहीं भी दाखिला ले सकती है। इसकी जो है आपकी सोल राइट जो होती है वो यूनिवर्सिटी की होती है, आईसीआर इसमें कुछ नहीं कर सकती। यानी कि आपका जिस भी बोर्ड से आपने ट्वेल्थ किया है वो आपकी नेशनली एक्रीडेटेड होना चाहिए या आपकी जो है स्टेट से मान्यता प्राप्त होना चाहिए जिसे आईसीएआर के यूनिवर्सिटी जो है वो रिकॉग्नाइज करते रहे हो, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट्स का क्या होता है, कहीं कहीं जगह से किसी स्टेट बोर्ड या लोकल बोर्ड से जो है अगर डिप्लोमा कर लेते हैं और इस तरह से ट्वेल्थ कर लेते हैं तो उन सबको रिकॉग्निशन नहीं मिल सकती है। यहाँ पे ये चीजें यहाँ पे क्लियर मेंशन किया गया। अगला रूल है आपका against total number of ICAR seats, total जितने भी सीट है किसी भी यूनिवर्सिटी का available for particular degree program in a university, not more than 40% of the ICAR seat allotted for one is from one state would be allocated to any one of the university in that subject or program under particular category. यानी कहने का मतलब यदि किसी भी यूनिवर्सिटी में किसी प्रोग्राम के अंदर आईसीआर सीट है तो उसकी पूरी पूरी आपकी 40% से ज्यादा सीट आप किसी एक कैटेगरी को जो है आप अलॉट नहीं कर सकते हो किसी के स्टेट से, ठीक है। उसके बाद जो है अगर इससे ज्यादा हो रहा है तो आपके राउंडिंग अप करके जो नियरेस्ट इंटीजर रहेगा उसके अकॉर्डिंग होगा। हालांकि इससे हम लोगों को कोई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं हमारे समझने के लिए, ठीक है। अगला हम लोग समझेंगे candidates declare eligible for registration and choice filling are advised to remain in regular touch with ICAR website. जो अपने हमने कहा था इसी वेबसाइट पे आपके एलिजिबिलिटी, इस रैंक कार्ड सब कुछ इसी वेबसाइट से आपको नोटिफाई होना है, या तो फिर ICAR exam dot net for any change in the schedule notice circular, जो भी आपके मैसेजेस आते हैं इसी से आएगा। In case SMS और email are issued not received by the candidates in due time due to technical reason, ICAR shall not be responsible for it. कभी कभी क्या होता है आपके ईमेल्स और टेलीफोन नंबर्स, मैंने कहा था कि उसको सेफली आप रखिएगा जब तक आपकी Admission ना हो जाए किसी एक पार्टिकुलर यूनिवर्सिटी में या कॉलेजेस में, ठीक है। क्योंकि वो सब अगर नहीं भी आती है आपके मेल mail या फिर मैसेजेस, तो उसके लिए ICAR is not responsible. No claim और compensation for problems if any encountered for cost incurred in the counselling will be entertained by the ICAR universities या फिर यूनिवर्सिटी, ठीक है। For BSc honours community science programme at CCS HAU Hisar PJT Jaishankar Telangana state agriculture university Hyderabad and central agriculture university Imphal, only female candidates are eligible. तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट आपके जो है इंस्ट्रक्शंस जो कि ICAR Counselling 2023 में आपके लिए काफी हेल्पफुल होने वाले हैं। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा जरूर से कमेंट सेक्शन में मेंशन करिएगा और ICAR से रिलेटेड रिसेंट अपडेट्स के लिए या फिर CUET 2024 की तैयारी के लिए Basic Siksha से जुड़े रहें। धन्यवाद।